एक तरफ जहां इसराइली सेना लेबनान में सीमित आपरेशन के तहट घुश चुकी है वही दूसरी तरफ इसराइल के ऊपर इरान के हमले का खत्रा मन्रा रहा था और तो और इसराइल की सुरक्षा के लिए अमेरिका ने मिडल इस्ट में अत्रिक्ट फोर्स भी तैनात कर द लेकिन अब मिडल इस्ट में युद्ध का ज्वाला मुखी फट चुका है और इसमें सीधे इरान की एंट्री हो चुकी है दरसल इरान ने इसराइल के उपर चार सो से ज्यादा मिसाईले दागी हैं इसकी वज़ा से पूरे इसराइल में हवाई हमलों के साइरन बजने लगे इसराइली सेना ने तुरंत लोगों से बम शेल्टर में जाने की अपील की है वहीं इरानी मीडिया का कहना है कि इरान रिवुलूशनरी गार्ड्स ने कबजे वाले फिलिस्तीन की तरफ कई मिसाईले दागी आयार जीसी के मताबिक ये हमला हिजबुला प्रमुक हसन नसरल्ला और निल्फोर हुसैन की मौत का जवाब है आपको बता दे कि इरानी सेना ने इस हमले के साथ ये भी कह दिया है कि अगर इसराइल ने इरानी हमलों का जवाब देने की जुरुरत की तो उसको गंभीर नतीज़ भुगतना पड़ेगा वहीं इसराइली मीडिया ने कहा कि इरान की तरफ से करीब 300 रॉकेट दागे गए वहीं टाइमस ऑफ इसराइल का कहना है कि इसमें से 180 सी बैलेस्टिक मिसाइले थी जबकि अमेरिकी अखबार दे नियू यॉक टाइमस ने कहा कि इसराइल पर पहली मिसाइल 15 मिनट के भीतर ही आकर गिरी जी सदेग कर लगता है कि ऐरान ने बैलेस्टिक मिसाइलें फायर की है वेमालाख हागना बीचानू लो मैतीर होतीम ये नम बगियोत बौददोत बमरकाज वेमर्खबीम नौसफ़ीं बड्रूम अरेच बשלב זה אנחנו עדיין מעריכים את המצב, אנחנו לא מכירים לפגעים וזאת עודות להתנהלות האחראית שלכם בנוסף אנחנו מבקשים לא לתת מידע לאויב ולא להעביר מיקומים וטיעודים עם מרחבים בהם ישנן פגיעות אנחנו נמצאים במוכנות גבוהה, בהגנה ובהתקפה אנחנו נגן על אזרחי מדינת ישראל יהיו לירי הזה השלכות יש לנו תוכניות, אנחנו נפעל במקום ובזמן שנחליט वहीं इरानी सेना का कहना है कि उसने सिर्फ इसराइली आर्मी के ठिकानों को निशाना बनाया है वहीं दूसरी तरफ न्यूज अजेंसी रॉइटर्स ने कहा कि इरान ने इसराइल के ऊपर बैलेस्टिक मिसाइलों का पूरा जथा फायर कर दिया है जिन्हें जॉर्डन के आस्मान में देखा गया रॉइटर्स के मुताबिक दरजनों मिसाइले जॉर्डन को पार करते हुए इसराइली एर स्पेस में जागुसी और इससे कई इलाकों में नुक्सान भी हुआ है हालकि इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम ने इन में से कई मिसाइलों को हवा में ही मार गिराया लेकिन कुछ मिसाइलों को जमीन पर फटते हुए भी देखा जा रहा है हालकि इसराइली सेना ने इरानी हमलों पर बहुत बड़ा बयान दिया है IDF का कहना है कि एरान को इस हमले की सजा भुगतनी होगी और इस सब के बीच अमेरिका ने एरान से दो टूक कह दिया है कि वो इसराइल के साथ खड़ा है दर असल अमेरिकी राश्पती जो बाइडन ने मिडिल इस्ट में अमेरिकी फॉज को इसराइल की मदद के लिए तैयार रहने का ओर जारी किया है We do not know of any damage to aircraft or strategic military assets in Israel In short, based on what we know at this point, this attack appears to have been defeated and ineffective लेकिन इस सब के बीच बड़ी बात ये है कि इन हमलों में इसराइल को कितना नुकसान हुआ है इसकी अभी तक कोई पुखता जानकारी सामने नहीं आई है हुआ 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 है में अल्मदी लेकिन अल्मार हुआ है प्रप्राइब बाइब दोह दो है अगरा नहीं होती है गुझ फिस से घुल ए Zweal फिसे ले जो ठरीम फिस्वेट फिससे अजसे जढ महीं फिसे जद्छे मकलेत प्लते जढ जढ झाल झाल झाल